CICA के बारे में डिस्कस करेंगे इस लेक्चर में। CICA का मतलब है conference on interaction and confidence building measures. ये रिसेंटली अभी न्यूज में है क्योंकि इसकी मीटिंग हुई है, सिक्स्थ मीटिंग। तो इसकी मीटिंग में क्या डिस्कस किया गया उसको जानने से पहले इसकी बेसिक इन्फॉर्मेशन लेते हैं। पहले ये है क्या CICA. देखो एक इंटर गवर्नमेंटल फोरम है, एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें गवर्नमेंट एक दूसरे की गवर्नमेंट जो कंट्री जितनी इसमें मेंबर है, 27 कंट्रीज में मेंबर है, वो पार्टिसिपेट करती हैं। हेड ऑफ द गवर्नमेंट भी पार्टिसिपेट करते हैं और फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग भी होती है इसमें। इसमें जो टारगेट है, इसका लक्ष्य है, जो इसका ऑब्जेक्टिव, वो है रीजनल कोऑपरेशन। एक दूसरी कंट्री के बीच में कोऑपरेशन सहयोग बढ़ाना है ताकि एशिया में, एशिया जो हमारा कॉन्टिनेंट है महाद्वीप, उसमें पीस, शांति, सिक्योरिटी, सुरक्षा और स्टेबिलिटी को इंश्योर किया जा सके, सुनिश्चित किया जा सके। इसका आइडिया जो दिया था कि ऐसा कोई CICA नाम का ऑर्गेनाइजेशन या फोरम बनाया जाए, ये सबसे पहले आइडिया दिया था कजाकिस्तान के फर्स्ट प्रेसिडेंट थे जिनका नाम है नूर सुल्तान नजरबायेव। ये 1992 में इन्होंने ये मीटिंग हो रही थी उस टाइम पे यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की फोर्टी सेवन्थ मीटिंग हो रही थी, सेशन हो रहा था। तो उस टाइम पे इन्होंने बोला कि एशिया के लिए कुछ कंट्री को साथ आना चाहिए और ऐसा नाम का CICA नाम का एक बनाना चाहिए इंटर गवर्नमेंटल फोरम। तो तब ये बनाया और इसका पहला समिट CICA का हुआ था जो 2002 में। जो हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग ऑर्गेनाइज CICA में वो है हेड ऑफ द स्टेट या गवर्नमेंट। जैसे प्राइम मिनिस्टर है या किसी देश के प्रेसिडेंट है, उनकी मीटिंग होती है और हर चार साल में इनकी मीटिंग होती है। इसके अलावा देखो फॉरेन मिनिस्टर की भी मीटिंग होती है, वो होती है हर दो साल में। ये जो CICA है इसके मेंबर है 27 एशियन कंट्रीज है, जिसमें इंडिया भी है। इंडिया, ईरान, इसराइल, देखो ये 40 मतलब 27 कंट्री है। ये 1992 में प्रपोज किया था, ये सब कुछ लिखा है और ये 27 मेंबर कंट्री है। Afghanistan, Azerbaijan, Bahrain, Bangladesh, Cambodia, China, UAE, Egypt, India, ये अफ्रीकन कंट्री भी है इजिप्ट। और इसमें देखो India, Iran, Iraq, Israel, Jordan, Uzbekistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Mongolia, Pakistan, Palestine, Qatar, Vietnam, Turkey, Thailand, Tajikistan, Sri Lanka, Russia और रिपब्लिक ऑफ कोरिया। ये 27 कंट्रीज हैं इसमें। और ये देखो कहाँ कहाँ पे ये देख सकते हो आप, ये जो आपको मैप दिखाई दे रहा है ये एशिया की कंट्री है सारी। ये एशिया की कंट्री है यहाँ पे जितनी भी आपको दिखाई दे रही है। इसमें एक इजिप्ट अफ्रीकन कंट्रीज भी है। तो ये एशिया की 27 कंट्री है और एक अफ्रीकन कंट्री है। और इसमें देखो 9 ऑब्जर्वर स्टेट, ऑब्जर्वर स्टेट्स हैं कि वो फुल मेंबर नहीं है, नो ऑब्जर्वर मेंबर है। ऑब्जर्वर मेंबर का जब भी कोई डिसीजन लेंगे तो वोटिंग पावर इनके पास नहीं होती, बस ये देखते रहते हैं उनकी मीटिंग में चल क्या रहा है। 5 इसमें इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है नेक्स्ट इसमें देखो इंडिया ने दो इसके CICA के दो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हैं। एक है development of secure and effective system of transportation corridor corridors और एक है एनर्जी सिक्योरिटी। इन दोनों में को चेयर किया इंडिया ने, मतलब चेयरमैनशिप की है इनकी। CICA का जो अभी सेक्रेटेरिएट है, इसका मुख्यालय है, वो देखो कजाकिस्तान के एक शहर है अलमाटी, वहाँ पे लोकेटेड है। 2006 से ये यहाँ पे लोकेटेड है CICA का सेक्रेटेरिएट। अभी रिसेंटली न्यूज में क्यों है? देखो फॉरेन मिनिस्टर, फॉरेन यानी कि एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर है जो, उनकी छठवीं मीटिंग हुई 2021 में। इस CICA की मीटिंग हुई, कहाँ पे हुई? कजाकिस्तान में ये प्लेस है नूर सुल्तान, वहाँ पे हुई। कजाकिस्तान कहाँ पे है? ये अपना इंडिया है, हिंदुस्तान, ये पाकिस्तान, ये अफगानिस्तान, इसके ऊपर देखो ये उज्बेकिस्तान और यहाँ पे कजाकिस्तान। कजाकिस्तान में ये नूर सुल्तान प्लेस है, वहाँ पे मीटिंग हुई है फॉरेन मिनिस्टर की, इनके जितने भी मेंबर हैं उनके फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग हुई है। लास्ट ईयर देखो इसकी जो चेयरमैनशिप है CICA की, वो कजाकिस्तान के पास आ गई थी, तो कजाकिस्तान के पास इसकी चेयरमैनशिप है। इसकी जो पांचवी मीटिंग हुई थी फॉरेन मिनिस्टर की, वो 2016 में हुई थी, बीजिंग में हुई थी। बीजिंग चाइना की कैपिटल है, चाइना की राजधानी, वहाँ पे हुई थी। इसमें देखो डिस्कस किया गया वैक्सीन मैत्री के बारे में। वैक्सीन मैत्री का मतलब है इंडिया का देखो इनिशिएटिव है वैक्सीन मैत्री या वैक्सीन फ्रेंडशिप इनिशिएटिव बोल लो आप। 2021 में जनवरी में लॉन्च किया था इंडिया ने। ये था वासुदेव कुटुम्बकम का जो हमारा लोगो है, एक तरह से हमारा जो मंत्र है कि पूरा संसार सिर्फ एक फैमिली है, वासुदेव कुटुम्बकम, इसको प्रमोट करने के लिए वैक्सीन मैत्री चलाया गया था इंडिया ने। इसमें देखो जो लो इनकम कंट्री है और जो डेवलपिंग कंट्री है, ऐसी कंट्री है जो पुअर कंट्री, गरीब देश हैं, उनको वैक्सीन प्रोवाइड करता है, इसके जरिए वैक्सीन देता है इंडिया, वैक्सीन सप्लाई करता है उनकी कंट्रीज में। क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म पे भी इसमें मीटिंग हुई, मतलब इस पे भी चर्चा हुई। क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म जो आतंकवाद क्रॉस बॉर्डर होता है उसको कैसे टैकल किया जाए, कैसे रोका जाए। और जो आर्म्स ट्रैफिकिंग होती है, आर्म्स का मतलब है यहाँ पे हथियार, ट्रैफिकिंग मतलब स्मगलिंग, जो हथियारों की स्मगलिंग होती है बॉर्डर के अक्रॉस, उनको कैसे रोका जाए। जो नारकोटिक ट्रेड होती है, नारकोटिक का मतलब ड्रग, जो ड्रग वगैरह, जो नशीली दवाइयाँ वगैरह जो ट्रेड होती है उनको कैसे रोका जाए, इस पर चर्चा हुई। मल्टी लेटरलिज्म पे भी इसमें चर्चा हुई। देखो इसलिए चर्चा हुई, जो यूनाइटेड नेशन है उसमें जो डिसीजन मेकिंग पावर है ना, जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में ज़्यादा होती है। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में आपको पता है पाँच परमानेंट मेंबर होते हैं और दस नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं। जो पाँच परमानेंट मेंबर है ना इसके, वो तो हमेशा इसके मेंबर रहते ही हैं। और जो नॉन परमानेंट अस्थायी मेंबर है, हर दो साल में देखो, हर साल वैसे पाँच मेंबर इलेक्ट होते हैं और वो दस मेंबर होते हैं दो साल के लिए, तो ये बदलते रहते हैं, लेकिन परमानेंट मेंबर परमानेंट ही रहते हैं। वो पाँच परमानेंट मेंबर कौन कौन है? वो है, एक तो है आपका यूएस, एक है आपका ये चाइना, एक है रसिया, एक है फ्रांस और एक है आपका यूके। तो ये पाँच मेंबर हैं परमानेंट मेंबर। तो इनके पास ही ये मेंबरशिप रहती है पाँच के साथ और ये डिसीजन मेकिंग पावर इनके साथ है सारी, और वीटो पावर है। कोई भी डिसीजन लेना हो, कोई भी कंट्री वीटो लगा सकती है, मतलब मना कर सकती है, फिर वो डिसीजन नहीं लिया जाएगा यूनाइटेड नेशन में। तो सारी पावर किसके पास है? डेवलप्ड कंट्रीज के पास है। तो इसमें ना तो एशिया अच्छे से उसके पास डिसीजन पावर है एशिया के किसी कंट्री के पास। एशिया में सिर्फ रसिया, वो भी यूरोपियन कंट्री है रसिया, और एशिया और यूरोप में आता है रसिया। और अफ्रीकन और लैटिन अफ्रीकन कंट्री हैं जो, वो भी इनमें इनका भी रिप्रेजेंटेशन नहीं है अच्छे से। तो ये मल्टीलेटरल रिस्पॉन्स के लिए कोविड नाइन्टीन में देखो ये देखा गया कि मल्टीलेटरल जो रिस्पॉन्स है वो कम देखने को मिला, उनकी लिमिट है, वो ज़्यादा रिस्पॉन्स इनका देखने को मिलता है जो पांच कंट्री है परमानेंट कंट्री। तो इनका एक अर्जेंटली नीड थी कि जो वैक्सीन को कैसे, जो कंट्री है डेवलपिंग कंट्री है पूरा कंट्री है, उनमें कैसे ट्रांसफ़र किया जाए। तो ये अभी इसमें देखो ज़्यादा बाधाएं आई, लिमिटेशन आई, क्योंकि जो वैक्सीन, एक वैक्सीन को क्या है, होड़ लग गई थी वैक्सीन को अपनी कंट्री में कलेक्ट करने की। तो ये होड़ देखने को मिली। अगर देखो सबका जो रिप्रेजेंटेशन इक्वली होता तो इक्वली डिसीजन लिया जा सकता था। नेक्स्ट है कि अफगानिस्तान के बारे में भी डिस्कस किया इसमें। इंडिया ने कहा कि जो तालिबान रिजीम है, अभी तालिबान की वहाँ पे गवर्नमेंट बनी है अफगानिस्तान में, इसमें क्या है, इंटरनेशनल कम्युनिटी को एक्सेप्टेशन लगानी चाहिए, एक्सपेक्टेशन यानी कि आशा उम्मीद जताई है कि जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का रिजोल्यूशन नंबर पच्चीस सौ तिरानवे ये रिजोल्यूशन है जो, इसको इम्प्लीमेंट किया जाए। ये रिजोल्यूशन किस पे बात करता है, ये डिमांड करता है कि जो अफगान की टेरिटरी है, अफगान का जो धरती है, भूमि है, वो देखो टेररिस्ट एक्टिविटी के लिए यूज ना की जाए। और स्पेशली जो यूनाइटेड नेशन ने देखो कुछ इंडिविजुअल हैं जो टेररिस्ट आतंकवादी घोषित किए हुए हैं यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने, जैसे लश्कर तैयबा के, जैसे मोहम्मद, ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। तो इनके लिए ये भूमि यूज ना हो, ये यहाँ से आतंकवाद ना फैलाए, इन्हें आतंकवादियों को ट्रेनिंग ना दी जाए इस भूमि से। तो ये भी डिस्कस किया। कनेक्टिविटी पे भी यहाँ डिस्कशन हुआ, कनेक्टिविटी पे हुआ। देखो इंटरनेशनल रिलेशन को रेस्पेक्ट करनी चाहिए हर एक कंट्री की सॉवरेंटी को और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को। इसमें इंडिया ने भी देखो चाइना को ऑब्जेक्शन किया सी पैक को। चाइना और पाकिस्तान का एक ये एग्रीमेंट है C PEC, China Pakistan economic corridor. ये सी पैक जाता है देखो जो इंडिया का पीओके है ना, जो भी पाकिस्तान के कब्जे में, वहाँ से होकर निकलता है। चाइना का जो जिनजियांग रीजन है और पाकिस्तान का एक पोर्ट है ग्वादर पोर्ट, उसको जोड़ता है। और चाइना का एक इनिशिएटिव है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, उसी का पार्ट है सी पैक। ये बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है पूरे वर्ल्ड वाइड कनेक्टिव बैठाना, ये पूरे वर्ल्ड वाइड ट्रेड इंक्रीज करना चाहता है चाइना, और पूरे वर्ल्ड को रोड से, रेलवे से, सी से कनेक्ट करना चाहता है, पूरे वर्ल्ड को कनेक्ट करना चाहता है ताकि इसका ट्रेड बढ़े, व्यापार बढ़े। उसी के अंदर ये सी पैक है। सी पैक के जरिए यहाँ से जाता है, देखो यहाँ से जाके कनेक्टिविटी, यहाँ ग्वादर पोर्ट है पाकिस्तान का। ये वाले मैप पे देखो आप, ये है, ये वाला मैप देखो, ये मैप दिखाई दे रहा है आपको, ये चाइना का ही देखो काशगर यहाँ पे जगह है, यहाँ से कनेक्टिविटी पीओके से होकर जाता है। और पीओके देखो हमारा ही पार्ट है, ये पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड कश्मीर, अभी ये पाकिस्तान ने कर रखा है अपने कब्जे में ये वाला हिस्सा जो इंडिया का है, तो इसलिए सॉवरेंटी को खतरा है किसको, इंडिया को। तो इंडिया ने इसलिए अपोज किया इसको, भाई साहब ये आप जो रोड रेलवे कनेक्टिविटी बना रहे हो ये ग्वादर पोर्ट तक, तो इसका अपोज करता है इंडिया। तो ये भी इसमें डिस्कशन किया गया यहाँ इस मीटिंग में। नेक्स्ट क्या है, देखो इंडिया ने इसको इसलिए प्रोटेस्ट किया, विद्रोह किया इसका चाइना का इस सी पैक का, क्योंकि पीओके से होकर निकलता है। और इसमें नेक्स्ट कुछ नहीं है, यही था बस।